जय हिंद friends, welcome to my OPC YouTube channel study material A to Z BEG Roorkee Group C Recruitment 2022। दोस्तों ये जो आपका रिक्रूटमेंट था वो टोटल बावन पदों पे रिक्रूटमेंट निकला था। कौन सा रिक्रूटमेंट है और किन किन के आपके यहाँ पे Exam date और Admit card आ चुके हैं, साथ में पूरी डिस्कस करने वाले हैं। Exam date आपकी जारी कर दी है, बड़ी अपडेट आ रही है और साथ में आपका Admit card भी दोस्तों जारी कर दिया है। तो आपको पता होगा दोस्तों, मैंने एक वीडियो भी डाली थी आपकी लगभग एक मंथ पहले और उसमें मैंने आपको बताया था। तो आपको जो चीज़ बताई जाती है बिल्कुल रियल ऑथेंटिक विद प्रूफ के साथ ही हमेशा जानकारी दी जाती है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, आने वाली सभी अपडेट जो हैं आपको यहाँ पे मिलती रहती हैं। सो गाइस ये हमारा टेलीग्राम चैनल है जहाँ पे सभी कैंडिडेट यानी आर्मी के जुड़े हुए हैं, तो आप भी यहाँ पे जुड़ जाइएगा, अपना पार्टिसिपेट कर लीजिएगा। और यहाँ पे आपको जो भी एप्लीकेशन फॉर्म होते हैं, ऑफलाइन फॉर्म होती हैं, सभी नोटिफिकेशन आपको सभी जानकारी यहाँ पे आपको प्रोवाइड करवा दी जाती है। तो गाइज सबसे जो यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि आप यहाँ पे बार-बार जो है कमेंट आएंगे कि सर इस ट्रेड का Admit card आ गया क्या, इस ट्रेड का Admit card आ गया क्या। तो ये जो हम जानकारी है ये हमारे चैनल पे यहाँ पे बार-बार वीडियो नहीं डालेंगे। और ये हमारी वेबसाइट देख पा रहे होंगे, वेबसाइट पे आपको जो है सारी अपडेट यहाँ पे मिलेगी कि इस ट्रेड का ये Admit card आ चुका है और ये आपको जानकारी यहाँ पे मिलती रहेंगी। तो आप यहाँ पे ज़रूर जुड़ जाइएगा कि आपके, क्योंकि आपको पता है शुरुआत में किन किन ट्रेड के आते हैं वो हम डिस्कस कर लेंगे। और यहाँ पे आपको नीचे जो है Admit card का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पे आपको पूरी तरह से भर्तियों की अपडेट जो है लगातार मिलती रहती है, नोटिफिकेशन मिलते रहते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि दोस्तों ये हमारी आधिकारिक ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पे आप विजिट करते रहते होंगे। I hope जो भी नए आए हैं उनके लिए मैं यहाँ पे बता पा रहा हूँ। तो वही सबसे पहले नोट कर लो कि भर्ती कौन सी थी। तो ये आपकी यहाँ पे भर्ती थी, आप देख पा रहे होंगे, जो कि government of India ministry of BEG यानी आपका रुड़की सेंटर के द्वारा ये रिक्रूटमेंट निकाली गई थी, जिसमें आपके एलडीसी के भी पद थे, हाँ स्टोर कीपर के भी पद थे और यहाँ पे सिवलिंग ट्रेड के भी पद यहाँ पे थे और कुक आपका एमटीएस और एमटीएस सफाई वाला और लश्कर और वॉशरमैन और बार्बर ये यहाँ पे थे। और साथ में यहाँ पे आपको सिलेबस जो है आपको यही सिलेबस दिया गया है, बट मैं बताऊंगा आपको जो टॉपिक वाइज जो सिलेबस है, क्योंकि टॉपिक वाइज जो सिलेबस है वो भी हमें देखना ज़रूरी है। मैंने जिस प्रकार से आपका जो सिलेबस आर्टली नासिक में बताया तो वहीं से जो है क्वेश्चन छपे थे। और आपका जो दोस्तों यहाँ पे एम आर सी अहमदनगर का जो पेपर हुआ था उसमें भी मैंने एग्ज़ाम रिव्यू किया है।
एकमात्र आपको यूट्यूब चैनल दिखेगा जिसमें दोस्तों आपको एग्ज़ाम रिव्यू भी यहाँ पे हम करते हैं और जिनके भी यहाँ पे पेपर होते हैं, जिनके भी Admit card जारी किए जाते हैं तो मुझे व्हाट्सअप करते रहते हैं। तो दोस्तों ये मेरे व्हाट्सअप नंबर हैं, यहाँ पे आप जो है अपना जो भी Admit card आता रहता है तो आप मुझे यहाँ पे सेंड करते रहिएगा, मैं आपको अपडेट भी करता रहूँगा, साथ में आपको मोटिवेट भी करता रहूँगा। ये आपकी यहाँ पे भर्ती है, आप यहाँ पे देख भी पा रहे होंगे। तो दोस्तों इसमें जो है आपका सिलेबस के बारे में बार बार मुझे पता है कि जैसे Admit card आएगा पूछेगा सर अब मैं कैसे तैयारी करूं, क्या तैयारी करूं। तो मुझे तो पता है कि आप ये क्वेश्चंस तो बिल्कुल डेफिनेटली करेंगे, तो मैं ये भी बिल्कुल साथ में ही बताकर चलूं ताकि बस आपको फ़ायदा हो, इतना ही मैं चाहता हूँ। तो आपको पता होना चाहिए कि मैं क्या पढ़ूँ क्या नहीं पढ़ूँ, ये जो चीज़ें पढ़ूँ तो इससे जो है क्वेश्चन ज़्यादा आएंगे। तो ये मैं आपको कैसे बताऊंगा जो आपके अभी हाल फिलहाल में पेपर हुए हैं, अभी अभी जस्ट ही मई के अंदर। एक तो आपका एमआरसी अहमदनगर का, अगर आपने रिव्यू नहीं देखा है तो पहले उस रिव्यू को देखो जाकर, या तो मैं इसको आई बटन में लिंक डाल दूंगा या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, या फिर आप सर्च कर लेना एमआरसी अहमदनगर एग्ज़ाम रिव्यू, ठीक है। आप सर्च करेंगे उसमें आपको पता चल जाएगा। और आपको पता है सबसे पहले हमारे वीडियो आना है क्योंकि हमने ही रिव्यू किया था, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। तो आप एग्ज़ाम रिव्यू लगाएंगे तो आपको बिल्कुल देखने को मिल जाएगा यूट्यूब पे सबसे पहले वीडियो। सो गाइस सबसे पहले जो आपका Admit card देखने को मिला है वो एमटीएस सफाई वाला का Admit card यहाँ पे जो है आपका beg roorkee का जो है देखने को मिला है। यानी आपका जो Admit card है वो सबसे पहली जो यहाँ पे एमटीएस सफाई वाला का मिला है, अभी जो है हमें जस्ट मिला है। अभी जो है सभी Admit card लगातार हमें मिलते रहेंगे और जिनके भी आते रहें भाई व्हाट्सअप करते रहना। और इतना और कर दूंगा मैं आपके लिए क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट बोलेंगे सर सिलेबस, मैं वेबसाइट पे सिलेबस भी डाल दूंगा, बस खुश ये चीज़ भी कर देंगे क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट के कमेंट आएंगे। और या फिर आप अगर मैं नहीं डालता हूं तो आपको अभी नोट कर लेना है। तो दोस्तों ये जो आपका Admit card है और मैंने जो भी पर्सनल जो चीज़ें थी वो हाइड कर दी है। अब हम Exam date के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। तो नोट कर लो दोस्तों, यहाँ पे Exam date रिटन एग्ज़ाम की, और क्या मैंने यही डेट आपको नहीं बताई थी क्योंकि मार्च तक आपका चला गया था, अप्रैल मई और जून, और जून के एंड तक भाई बिल्कुल ये चीज़ मैंने कहा था कि आपका जून में सारी चीज़ें ओके हो जाएगी। और ये आपका अभी समय है, अभी समय है, यानी 3 जुलाई 2022 को आपका एग्ज़ाम है। सुबह आपको 6 बजे जो है यहाँ पे जाना है।
Place of written exam B E G two C Roorkee में आपका यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर रहने वाला है। अब हम बात करते हैं दोस्तों, ये तो हो गई आपकी मुद्दे की बात। ये मैं मोटिवेट क्यों कर रहा हूँ साथ साथ में बताने पर, मैं चार मिनट में बताकर चला जाता कि सिर्फ आपका Exam date ये ये ये, बट जिस चीज़ का फ़ायदा होगा वो दोस्तों आपको इन्हीं शब्दों से होगा, ये मैं आपको डेफिनेटली कह रहा हूँ, और इसी से फ़ायदा जो है कैंडिडेट को हुए हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे अब दोस्तों ये तो हो गया एग्ज़ाम सेंटर आपको बता दिया, Exam date बता दी, Admit card बता दिया। अब हम चलते हैं आपका सिलेबस की ओर। तो दोस्तों अब एक क्वेश्चन और पूछा जाएगा कि सर कितने परसेंटेज पे आपका Admit card आया है। तो परसेंटेज नोट कर लो, परसेंटेज कुछ भी नहीं है, ये तो साठ परसेंट पे आया है, लेकिन सभी का Admit card आएगा। जिस प्रकार से एमआरसी अहमदनगर का ए टू जेड बच्चों का आपका Admit card आया था, तो इसी प्रकार आपका भी Admit card आना है। तो आप यहाँ पे नोट करके रख लो। देखो भाई, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जब आपका Admit card आए बाद में आप सिलेबस मत नोट करना, अभी नोट कर लो, क्योंकि जिनका अब Admit card आना है बाकी है, अब धीरे धीरे करके सभी ट्रेड का Admit card आ जाएगा। आपका जून पूरा ले लेगा, ये मैं कह रहा हूँ जून पूरा ले लेगा, तो आप जून का पूरा ले लेगा। तो इस टाइम पे आपको जो है वेट भी करना है, सब्र भी करना है, ठीक है ना, कि ऐसा नहीं कि कल ही आपका Admit card आ जाए। अब अपनी पोस्ट ऑफिस पे नज़र रखना स्टार्ट कर दो बस। मैथ्स इंग्लिश ये आपका सिलेबस है, यही आपका ऑफिशियली नोटिफिकेशन में दिया गया है। दोस्तों जीके में अगर क्या करो, जीके में अभी हाल फिलहाल के जितने भी पेपर हुए हैं उन पे ज़्यादा स्टेटिक पे ध्यान दो। देखिए मैं बार बार कह रहा हूँ, सीएम, राज्यपाल, राष्ट्रपति, इनसे जो है क्वेश्चन आपके बन रहे हैं। यहाँ पे जो भी सीएम और राज्यपाल हैं इनसे क्वेश्चन ज़रूर बन रहे हैं, क्योंकि आपके अलग अलग स्टेट के अलग अलग हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। यहाँ से क्वेश्चन जो है बन रहे हैं, ये स्टेटिक जीके के ही पार्ट आते हैं, जो स्टेटिक जीके से कम से कम पंद्रह बीस क्वेश्चन इसी से रिगार्डिंग आपका स्टेटिक जीके से छः सात आठ क्वेश्चन आपके करंट अफेयर से जो भी पूछे जा रहे हैं, और ज़्यादा हिस्ट्री वगैरह ज्योग्राफी से जो है काफ़ी क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। जनरल पॉलिटी और इंडियन आपका यहाँ पे संविधान है उनसे भी कुछ एक क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। तो अब जितने भी सेंट्रल के आपके जितने भी पेपर हुए हैं उनके प्रीवियस क्वेश्चंस लगाना स्टार्ट कर दो मेरे भाई। प्रीवियस जितने भी क्वेश्चन हैं लगाना स्टार्ट कर दो। रीजनिंग जो है, रीजनिंग बिल्कुल कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। प्रीवियस जितने भी सेंट्रल के पेपर हो रहे हैं या फिर आपके यहाँ पे स्टेट के पेपर हो रहे हैं उनके प्रीवियस लगाना स्टार्ट कर दो, या फिर जो मैंने ये आपको दिए गए हैं इनको ज़्यादा यहाँ पे टॉपिक पे ध्यान दो, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस आने निश्चित हैं, तय हैं। क्योंकि फिगर वाले क्वेश्चन, सीरीज वाले, ये वो क्वेश्चन है जहाँ से क्वेश्चन टपकेगा ही टपकेगा।
देखिए भाई, मैथ के अंदर अगर बात करूँ था तो मैथ भाई अच्छी आती है। अच्छी का मतलब थोड़ी यहाँ पे आप ये कह सकते हैं कि मॉडरेट लेवल की मैथ आपको देखने को मिलती है। तो मैथ पे ये तो आपके टॉपिक दिखा रहा हूँ मैं, और आपको इनके पेपर सोल्व करने S S C, M T S, C H S L, railway, N T P C, अभी हाल फिलहाल के जो पेपर हुए हैं, नया पैटर्न सोल्व करो, नया पैटर्न सोल्व करोगे तभी जाकर जो है चीज़ें बनेगी। तो आप दो तीन साल के ही पेपर लगा लो, बस इतना ही समय है, मेरे अकॉर्डिंग आप इतने ही लगा पाओगे। तीन चार पेपर लगाओ और कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि टाइम काफ़ी ज़्यादा है। इंग्लिश में भी यही चीज़ें हैं कि वोकेबलरी से क्वेश्चंस थे, लेकिन एमआरसी अहमदनगर में वोकेबलरी के नयन देकर फिलिंग द बैलेंस से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो इन चीज़ों को भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये दोस्तों एरर है, ग्रामेटिकल है, ये सारी सिलेबस है, आप इनको नोट कर लो। और जितने भी अभी पेपर हुए हैं M T S, H S L, N D A, air force, vocabulary, antonym, synonyms, ये सारी चीज़ें रेडी कर लो। तो ये चीज़ें मैं क्यों बताई है अभी, इसलिए बताई है ताकि आप जो है तैयार करते रहें। मैं बाद में बोलता हूँ कि वीडियो डालूंगा, फिर वही वही बात है, टाइम नहीं मिलता है इस कारण से। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।